देश की बाग दोर कॉंग्रेस के हत्ते आते ही उन्होंने जम्मू कश्मीर के अस्तित्व से खिलबार करना शुरू कर दिया। कश्मीर में अपना प्रभाव बनाए रखने के लिए कॉंग्रेस की केंद्रे सरकार ने 1987 में कश्मीर विधान सबाचनाओं की रिगिंग की। कटर पंथियों की भाड़ी भीर उम्री। भारत विरोध के नारे भी लगे। पहले से ही भैबीत अल्प संख्यक कश्मीरी पंडितों को दो विकल्प दिये गए। या तो इसलाम में परिवर्तित हो या फिर अपनी मात्र भूमी का त्याग कर कश्मीर छोड़ो। हत्या और हिंसा का सिलसिला रात भर चला, पंडितों का उत्पीर अंगर उन्हें मजबूर किया गया। उनके सामूहिक पलायन यानी एक सोडस की शुरुवात हुई। एक बड़ी संख्या में कश्मीरी पंडितों ने अपने घर और जमी का त्याग कर घाटी को छोड़ने का निर्मे लिया। कॉंग्रेस की इलेक्शन रिगिंग राजनीती का कुछ ऐसा असर हुआ कि सरकार के खिलाफ शुरू हुए संखर्ष ने जल्दी धार्मिकरंग ले लिये। अलगाओ वादियों द्वारा हिंदूों के खिलाफ की गई इस हिंसक घटना की आज भी कुछ लोग हॉलो कॉस्ट और नर सनहार से तुलना करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इस दर्दनाक विद्रों में पंडित समुदाई के दोसों से अधिक सदस्यों की जान गई। नतीजन करीब 24,000 कश्मीरिक बंडित परिवार, जम्मों और अन्यशेत्रों में जान बचाने हे तुछ शरण लेने निकल गए। तब से ये विस्थापित कश्मीरिक बंडित अपने ही देश में शरनार्ती के रूप में जीवन व्यतीत कर रहे हैं। और मन में एक छोटी सी आशा रखते हैं कि किसी न किसी दिन एक बार फिर वो अपने जमी अपनी जन भूमी को लौट पाएंगे। और एक दिन ऐसा आएगा जब वो अपनी मात्र भूमी से पुना मिलन कर पाएंगे।